क्योंकि हज़ार रुपए भी अगर आप लगा रहे हैं तो आपको हज़ार बार सोचना चाहिए, क्योंकि वो हज़ार किस दिन हज़ार करोड़ बन जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। आपको एक पर्टिकुलर स्टॉक का टॉप और बॉटम कभी पता नहीं चल सकता। Under valued stock over valued हो जाएगा, ओवर वैल्यूड वाला अंडर वैल्यूड हो जाएगा, बट वो फेयर वैल्यू में हमेशा आएगा। trading तो आप सीख सकते हैं, लेकिन सही तरीके से, बहुत बेस्ट तरीके से trading कर पाएँ उसके लिए आपको लगेगा।
This video is made for educational purposes only and are not meant for financial advice. Viewers are recommended to consult registered financial and investment advisors before making any investment. We disclaim all liability for any loss or damage as a result of any investment that you may consider. We do not promote any finance or investment related courses or products through this channel.
कि मैं अब आज की तारीख में क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट भी हूँ और साथ ही साथ सेबी रजिस्टर्ड भी हूँ। अब 2020 के बाद से जो जर्नी चालू होती है वहाँ पे मैंने stock market में, जैसे कि भैया ने कहा कि भाई मुझे तेरा साथ चाहिए, हम एक आगे विजन और मिशन के साथ काम करते हैं कि भाई ये जो दुनिया में लोग stock market में लॉसेस कर रहे हैं, जो बड़ा पैसा खो रहे हैं, उन लोगों को हेल्प करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उन्होंने 20 साल अपना रिसर्च में बिताया था। तो मेरे दिमाग में तो बैठ गया कि भाई आगे आने वाले समय में अगर हम बहुत सारे लोगों की हेल्प कर पाते हैं कि वो नुकसान ना करें, मार्केट की वजह से अननेसेसरी परेशान ना हो, तो उनको हम सक्सेसफुल बनाने की कोशिश में क्या कर सकते हैं। तो उसके बाद उन्होंने विजन रखा, मिशन रखा कि भाई मुझे आगे जाके मैं चाहता हूँ कि इंडिया के हर एक इंसान जो भी trading करता है, जो भी investing करता है, उसको हम हेल्प कर पाएँ डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। हमारा मकसद कमाना इन लोगों से नहीं है, हमारा मकसद यह है कि हम इन लोगों को सर्व करना चाहते हैं, सर्विस देना चाहते हैं और उनको प्रॉफिटेबल बनाने की जर्नी में लेके आना चाहते हैं। जो 20 साल मैंने देखे हैं, जैसे तुझे 20 साल वो नहीं झेलना पड़ा, वो मैं चाहता हूं कि हर किसी को वैसी जर्नी जीना ही ना पड़े। उस वजह से वो विजन, विजन और मिशन के साथ उन्होंने मुझे कहा। मैं बहुत हद तक ज़बरदस्त तरीके से कन्विंस हो गया। मुझे लगा कि भाई आगे करना है तो यही करना है, क्योंकि लोगों की हेल्प भी हो रही है। और उन्होंने मुझे कहा कि भाई मैं चाहता हूं कि हम आगे जाके इंटरनेशनली कमाएं और नेशनली हम लोगों को सर्व करें। अब मैं जैसे आपको बताता हूं आगे चल के कि भाई काफ़ी सारे मिसकंसेप्शंस होते हैं। क्या मिसकंसेप्शंस होते हैं? लोगों के दिमाग में ये होता है कि भाई अगर हम trading कर रहे हैं तो हमको जल्दी जल्दी पैसा कमाना है। सबसे पहले तो हर एक ट्रेडर को ये सोचना चाहिए कि मैं अगर trading करने आया हूँ तो मेरा अप्रोच लॉन्ग टर्म होना चाहिए। अब लॉन्ग टर्म trading में लॉन्ग टर्म तो बैठता नहीं है, ऐसा लोगों को समझना है। बट अगर आप ये समझते तो आप सबसे पहले गलत हैं। क्यों गलत हैं? क्योंकि trading भी एक बिजनेस है। अगर आप आज के तारीख में कोई एक बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो कम से कम 10 लाख रुपए की कैपिटल से स्टार्ट करेंगे, और 10 लाख तुरंत दूसरे महीने ही 20 लाख हो जाए ऐसा तो आप नहीं सोचेंगे ना। तो आपको सोचना चाहिए कि trading एक बिजनेस है, बिजनेस में एक रीजनेबल रिटर्न, realistic रिटर्न की आपको कोशिश करना चाहिए। realistic रिटर्न बनाना आसान है।
अब वो आसान क्यों है? क्योंकि जब आप छोटा छोटा पैसा कमाने की कोशिश करेंगे तो आपके नुकसान होने की पॉसिबिलिटी एकदम कम हो जाएगी, और जब आप थोड़ा थोड़ा पैसा इकट्ठा करेंगे तो वो बहुत बड़ा होने लगेगा कुछ टाइम में। तो इसलिए आपको trading को बिजनेस की तरह ट्रीट करना चाहिए और बिजनेस के एंगल से trading करना चाहिए, रेदर देन स्पेकुलेशन नहीं करना चाहिए। आप कोशिश ये करते हैं कि भाई मैं आज अगर कोई चीज़ 200 में ले रहा हूँ तो बस 10-15 दिन में 220 में 250 में बेच दूँ। अब वो कुछ बार तो हो जाएगा, लेकिन हर बार ऐसा होने की पॉसिबिलिटी बिल्कुल रेयर है। अगर वो हो होगी भी तो किस दिन वो पॉसिबिलिटी आपकी प्रोबेबिलिटी को चेंज कर देगी आपको पता भी नहीं चलेगा। आप वो सेवन परसेंट में अगर आ रहे होंगे प्रॉफिटेबल traders में, आप धीरे से वो नाइन्टी थ्री परसेंट में कब खिसक जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। तो आपको इसलिए कोशिश करना चाहिए कि trading को एक बिजनेस मॉडल की तरह काम करें, कंसिस्टेंट और realistic रिटर्न बनाने की कोशिश करें, क्योंकि वो आपको साल भर में एक अच्छा खासा रिटर्न और वेल्थ जनरेट करने में हेल्प करेगा। क्योंकि हर किसी के साथ ये प्रॉब्लम तो हमेशा होता है कि उसके पास कैपिटल छोटी होती है, बट छोटी कैपिटल की वजह से आप उस पैसों को रिस्पेक्ट नहीं करते। आपको रिस्पेक्ट करना चाहिए, क्योंकि हज़ार रुपए भी अगर आप लगा रहे हैं तो आपको हज़ार बार सोचना चाहिए, क्योंकि वो हज़ार किस दिन हज़ार करोड़ बन जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। अगर वो हज़ार करोड़ बन जाएंगे तो आप क्या बिना सोचे समझे पैसा लगा देंगे मार्केट में? बहुत बार सोचेंगे ना, आपको सोचना होगा कि मुझे ये पैसे अगर लगाना है तो मुझे ये लॉन्ग टर्म के हिसाब से लगाना है। trading भी करना है तो धीरे धीरे करके मेरे को वेल्थ जनरेट करने के लिए trading करना है, trading से कैपिटल जनरेट करना है, कैपिटल को इन्वेस्ट करना है, इन्वेस्ट करके मुझे लॉन्ग टर्म अप्रोच में लग जाना है कि मेरी वेल्थ कंपाउंड होते रहे। तभी तो आपने देखा है ना कि compound is the eighth wonder कहा जाता है। इसी के साथ साथ आपको ये भी समझना चाहिए कि आपकी सर्कल ऑफ कॉम्पिटेंस क्या है। अगर आपकी सर्कल ऑफ कॉम्पिटेंस आपको बताती है कि भाई आपको ये चीज़ें ज़्यादा बेहतर समझती है और आने वाला समय उसी चीज़ों का होने वाला है, तो आपको सेक्टर एनालिसिस में लग जाना चाहिए, आपको वो इंडस्ट्री को अच्छे से एनालाइज करना चाहिए और उसके हिसाब से आपको आपका दाव खेलना चाहिए लंबे समय के लिए। और लंबा समय आपका कम से कम पाँच साल का होना चाहिए, क्योंकि पाँच साल दस साल का अगर आप हॉरिजन नहीं देख सकते तो आपको investing की जर्नी में नहीं आना चाहिए। अगर आप पाँच साल दस साल या बीस साल का लॉन्ग हॉरिजन नहीं देख सकते तो, क्योंकि एक रीजनेबल रिटर्न जनरेट करने के लिए आपको एक अच्छा खासा समय लग ही जाता है। आप बैंक में भी जाते हैं तो बैंक भी आपको बोलता है ना कि आप एक साल तीन साल पाँच साल की एफडी करिए। आपको वो ये तो नहीं बोलता कि आप कम से कम टाइम की एफडी करिए। कम समय की आप करेंगे तो आपको उतना अच्छा रिटर्न नहीं मिलेगा, आप तो इन्फ्लेशन को भी बीट नहीं कर पाएंगे। अब आपको इन्फ्लेशन को बीट करना है, आपको मार्केट में अच्छा परफॉर्म करना है, आपको अच्छा खासा अर्न करना है, तो आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिटर्न के लिए एक्स्ट्राऑर्डिनरी समय देना पड़ेगा। जब तक आप एक्स्ट्राऑर्डिनरी समय नहीं देंगे तब तक आप एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी वेल्थ क्रिएट नहीं कर सकते। और एक्स्ट्राऑर्डिनरी समय के लिए पाँच से दस साल तो आपको पकड़ के ही रखना चाहिए, क्योंकि आपको आपको एक पर्टिकुलर स्टॉक का टॉप और बॉटम कभी पता नहीं चल सकता।
Under valued stock over valued हो जाएगा, ओवर वैल्यूड वाला अंडर वैल्यूड हो जाएगा, बट वो फेयर वैल्यू में हमेशा आएगा, हर समय वो फेयर वैल्यू में कभी भी हमेशा आएगा। जैसे कि अगर आप एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताना चाहूँ कि अगर कोई इंडस्ट्री का आपको दिख रहा है कि 50 का मल्टीपल चल रहा है और कोई पर्टिकुलर स्टॉक आपको 10 के मल्टीपल में मिल रहा है, तो आप एक रुपये कमाने के लिए सिर्फ 10 रुपये तो खर्चा करने की सोच रहे हैं, जहां पे दूसरे लोग एक रुपये कमाने के लिए 50 रुपये खर्चा करने के लिए रेडी हैं। तो आपकी मार्जिन ऑफ सेफ्टी तो 5 टाइम्स हो चुकी है। अगर आपकी मार्जिन ऑफ सेफ्टी 5 गुना हो चुकी है तो आपका 5 गुना वो शेयर का वैल्यू कभी ना कभी तो आएगा। कोई ना कोई F I I, D I I या बड़ा इन्वेस्टर उसमें बड़ा दाव खेलेगा। वो अच्छे stocks तो हर कोई ढूंढ रहा है ना। हर अभी आप देख रहे हैं कि म्यूचुअल फंड्स में भी इतना पैसा फ्लो हो रहा है, उन्हें भी तो अच्छे stocks चाहिए जो अंडर वैल्यूड हो और आने वाले समय में फेयर वैल्यू में आके अच्छा खासा रिटर्न जनरेट कर पाएँ। तो आपको ये सब चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। इसी के साथ आपको ये देखना चाहिए कि भाई डिविडेंड यील्ड अच्छी है कि नहीं, अर्निंग यील्ड अच्छी है कि नहीं। ऐसे तो कमा काफ़ी सारे तमाम आपको फैक्टर्स को देखना चाहिए और इसको आप इनकॉर्पोरेट अगर technical स्टडीज़ के साथ कर देते हैं तो technical आपको हेल्प कर सकता है कि कहाँ पे मोमेंटम बिल्टअप हो रहा है। अगर वहाँ पे आपको मोमेंटम बिल्टअप होते दिख रहा है तो आप वहाँ पे भी नहीं फंसेंगे कि भाई आप 2 साल 3 साल तक वो स्टॉक कंसोलिडेशन में चला गया है। तो इसलिए आपको technical और fundamental स्ट्रॉन्ग stocks को ही पिक करना चाहिए कंसिडरिंग वैल्यूएशन। अगर वैल्यूएशन जस्टिफाइबल है और आगे आने वाला समय आपको दिखता है कि भाई आने वाला समय यही होने वाला है, कि जैसे आपको दिख रहा है कि आने वाले समय में पावर सेक्टर बहुत रिफॉर्म करने वाला है, रेलवे सेक्टर बहुत रिफॉर्म करने वाला है, इसी के साथ साथ आपको ये भी दिख रहा है कि आने वाले समय में इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत कुछ होने वाला है इंडिया में, क्योंकि इंडिया में अभी world class world class infrastructure नहीं है। वो वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए काफ़ी मेहनत और मशक्क़त गवर्नमेंट को लगने वाली है। तो अगर गवर्नमेंट उसमें काम करेगी तो कोई ना कोई कंपनी जो अच्छी कंपनी होगी, जो फ्रॉड करने वाली कंपनी नहीं, जो नेक्स्ट लेवल पे जाने वाली कंपनी, अगर आप उसमें 10 साल तक इन्वेस्ट करेंगे तो आपकी वेल्थ तो कंपाउंड होने ही वाली है। तो आपको सिर्फ अच्छे stocks चुनने हैं, आपको हेल्दी चीज़ें देखनी है उसमें, वो आपको हेल्प कर सकती है एक मल्टी बैगर stocks चुनने में। और penny stock से आपको दूर रहना चाहिए, क्योंकि आपका penny stocks हीरो ज़ीरो की तरह हो सकता है, वो किसी दिन आपको बड़ा नुकसान भी दे सकता है, बड़ा पैसा भी बनाने में हेल्प कर सकता है, बट किसी दिन बड़ा पैसा बन जाए, किसी दिन बड़ा पैसा टूट जाए, तो वैसा कमा के फ़ायदा ही क्या है। आप कोई भी बिजनेस करेंगे तो आप चाहेंगे ना कि वो बिजनेस में कंसिस्टेंट एक रिलायबल इनकम आती रहे। तो उसी तरीके से आप investing की जर्नी में आइए, trading की जर्नी में उस तरीके से रहिए कि trading आपको हेल्प करे investing में जाने के लिए, क्योंकि वो आप trading से investing की क्वाड्रेंट में तभी जा पाएंगे जब आपके पास कैपिटल अच्छी बड़ी होते जाएगी।
कैपिटल बड़ी करने के लिए आपको मेहनत लगेगी और मेहनत करने के लिए आपको अच्छी trading सीखनी पड़ेगी। अब trading तो आप सीख सकते हैं, लेकिन सही तरीके से, बहुत बेस्ट तरीके से trading कर पाएँ उसके लिए आपको लगेगा समय। तो समय तो आपको मार्केट को देना ही होगा। तो सिंपल अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो आपकी अगर छोटी सी कैपिटल है, ज़्यादा बड़ी कैपिटल नहीं है, तो आप trading से अर्न करके investing करो, investing की कैपिटल को और ज़्यादा इंक्रीज़ करने की कोशिश करो, trading आप कंसिस्टेंट करते रहो, अच्छी प्रॉफिटेबल ट्रेडर्स बनने की कोशिश करो, 93% से 7% आने की कोशिश करो, वही आपको एक लॉन्ग टर्म में एक अच्छा प्रॉफिटेबल ट्रेडर और प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनाने में हेल्प कर सकता है। तो अगर दोस्तों आपके कोई भी सवाल हैं, कोई भी क्वेश्चन है fundamental रिसर्च रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा कि अगर आपको छोटी से छोटी कोई भी क्वेरी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए, मैं आपको उसका आंसर देने की पूरी कोशिश करूंगा। और मैं धन्यवाद देना, धन्यवाद करना चाहूँगा बहुत बहुत जोश टॉक का कि जिसने मुझे मौका दिया अपनी जर्नी को शेयर करने का और आप लोगों से रूबरू कराने का, क्योंकि मैं चाहता हूं आप सभी लोगों की हेल्प करना। Thank you.